पाठ चार। साधु सिंह, साधु सिंह, तुमने दफा चवालीस तोड़ी, तुम्हें मंजूर है? मैं क्यों तोड़ता उसे? कचहरी में सन्नाटा छा गया। सन 1930 का सत्याग्रह चल रहा था। देश में बलिदान की भावना जागृत हो उठी थी। स्वयंसेवक खुशी खुशी गिरफ्तार होते। अदालत में उन्हें पेश कर पुलिस का आदमी उनके अपराध की घोषणा करता। मजिस्ट्रेट के पूछने पर वे हां कहते, सजा सुनाई जाती और यूं पंद्रह मिनट में मुकदमा निपट जाता। न इसके लिए पुलिस कुछ तैयारी करती, न कोर्ट इंस्पेक्टर कोई नजीर टटोलता, यहां तक कि पुलिस कोई गवाह भी साथ न लाती। ठीक ही तो है कि जब अपराधी को स्वयं अपराध मान्य हो तो प्रमाणों का संग्रह कोई क्यों करे। उस दिन साधु सिंह ने अपना अपराध स्वीकार करने से इनकार कर दिया तो परंपरा का यह प्रवाह रुक सा गया, जैसे राह चलते चलते आदमी के पैर में कांटा चुभ जाए। मजिस्ट्रेट प्रमाणों का अभाव कहकर साधु सिंह को छोड़ दे तो अंग्रेज कलेक्टर की ऐसी झाड़ पड़े कि तरक्की के कई मंसूबे झड़ जाएं, और मुकदमे को मुलतवी करे तो उसका कारण क्या बताए। चंद्रधर जियाल, एक घाघ मजिस्ट्रेट, उसने साधु सिंह को गौर से देखा। एक सीधा अनपढ़ किसान। सोचा ये झूठ तो बोल नहीं सकता, फिर बात क्या है? पूछा, मिस्टर साधु सिंह, तुम्हें पता था कि देवबंद में दफा चवालीस लगी हुई है? उत्तर मिला, लगी होगी, मैं तो सारे बाजारों में नारे मारता फिरा, मुझे तो वह कहीं दिखी नहीं। जियाल साहब मुस्कुराए, इस चट्टान के बीच तो काफी रास्ता है। पूछा, साधु सिंह जी, तुम सोमवार को अपने गांव से देवबंद आए, फिर तुमने क्या किया? उत्तर मिला, डिप्टी साहब, तुम मुझे बातों में न उलझावो, मन ने मैंने और चाहे जो करा हो, पर थारी व दफे चवालीस नहीं तोड़ी। मैं गांव से आके आश्रम में गया, वहां रात में मारे पंडित जी ने उपदेश दिया कि अक महात्मा गांधी का हुक्म है, गाली, गुस्सा, तोड़ फोड़ और मारपीट से बचना चाहिए। फिर भला मैं किक्कर तोड़ देता दफे चवालीस। सच्ची बात कहूं डिप्टी साहब, बुरा तो तुम मानियो ना, पर यो थारा पुलिस वाला बिल्कुल झुट्टा है।
मजिस्ट्रेट को बहुत ज़ोर से हँसी आ रही थी, पर उनका मतलब किनारे लग रहा था। अपने को संभाल कर उसने पूछा, ठीक है, फिर मंगल को तुमने क्या किया साधु सिंह? अजी मैं करता क्या, बस सतूत की एक डंडी पे कांग्रेस की झंडी बाँध कर महात्मा गांधी की जय बोलता सारे बाजारों में चक्कर काटण लगा। लो, थारे ते सच बताऊँ, मैं सारे में फिरा, पर कसम गंगा जी की, जो मन्ने वो दफ़ा चवालीस कभी भी मिली हो। झूठ मैं बोलता नहीं, फिर भी वह टूट गई हो तो मुझे पता नहीं, तुम उसके वास्ते मुझे माफ़ कर दो। मजिस्ट्रेट के लिए इतना काफ़ी था। उसने फैसला लिखा, माफ़ी मांग लेने के कारण अभियुक्त को मुक्त किया जाता है। साधु सिंह अवाक और उसी दिन फिर आश्रम में, पंडित जी, वो डिप्टी मुझे बहुत उलझाता रहा, पर मुझे तुमने पहले ही सारी बातें समझा दी थी। मन्ने कहा, तोड़ना तो दूर, मन्ने तो उसे देखा भी नहीं। मैंने साधु सिंह को उसके छूटने का रहस्य बताया तो मेरा ख्याल था कि वो सकुचाएगा, पर वो पूरे उत्साह से बोला,
तुम मुझे कल को एक झंडी होर और दियो, मैं देखूँगा अब के सबकी नबज।
और दूसरे दिन उसने फिर दफ़ा चवालीस तोड़ी और पकड़ा गया। मुकदमे में उससे पूछा गया, तुमने दफ़ा चवालीस तोड़ी? तो ज़ोर से बोला, तोड़ी क्या ऐसी फैसी, नारे मार मार के उसकी एक एक हड्डी ऐसी कर दी, अक बिचारी महीना बीस दिन खाट पे पड़ी हल्दी दूध पीवेगी। मजिस्ट्रेट कुछ हंसा, कुछ झेपा और उसे दो मास की सख्त सजा लिखकर उठ गया। मैंने उस दिन भी सोचा था और आज भी सोच ही रहा हूँ कि साधु सिंह को गुलामी का ज्ञान न था, स्वतंत्रता का भान न था, न उसे क्रांति का पता था, न गांधीवाद का। फिर वो कौन सी चीज़ थी जो उसे उठाए फिर रही थी?